डेजी शा और शिफ ठाकरे फैंस के लिए इस वक्त बुरी खबर सामने आ रही है जी हाँ आखिर किसका इस वक्त शो से शायद इल्मिनेशन हो चुका है चली आपको बताते हैं किसके फैंस इस वक्त घबरा रहे हैं अगर आपको हमारा चैनल पसंद है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो अद तक देखेगा और लाइक जरू करना और उसी के साथ साथ अब आपका जो भी कॉमेंट है वो भी हमारे मैंटर करता है तो वो भी आप शेयर कर सकते हैं कॉमेंट सेक्शन में मैं आपको बता दूँ कि देखो जब से खतरों के खिलारी शुरू हुआ है एक जोड़ी सबसे ज़ादा लाइमलाइट में है और वो जोड़ी किसकी है वो जोड़ी है अफकोस शिव ठाकरे और उनके साथ डेजी शा की आज ही शिव ने पोस्ट शेयर किया है पहले तो तस्वीर उन्होंने स्टोरी पर डाली लेकिन फिर ऐसा लगता है कि स्टोरी से उन्हें लगा कि उन्हों स्टोरी से ज़ादा जूरी है पोस्ट करना हो गया है तो उन्होंने इस फोटो को सीधा सीधा पोस्ट कर दिया सोश या फिर आप कह सकते हैं डिव यह दोनों में से कुछ एक बन सकता है बठा मैं आपको बता दू कि इस वक्त इनके फैंस के लिए बरी खबर यह है कि सोर्स कहीं ने कहीं हमें इस बारे में बता रहे हैं कि शेव या डेजी में से किसी एक सफर खत्रों की खिलाडी में खतम होने को आ रहा है जी हां देखे सबसे पहले यह बताया गया कि रूही चतरुएदी जो है वो खत्रों के खिलाडी से इविक्ट हुई यह एक रियूमर थी लेकिन यह कंफॉर्म तब हुई जब रूही ने खुद अपने इंस्ट्रग्राम पर लिखा और शेयर किया है लो हाइद कर रहे थे शिफ ठाकरे के पैर में चोट लगी है हलकी सी पैर में रिकवरी का मोड अन था वो हमने कल आपको दिखाया सो हो सकता है कि शिफ भी हो सकते है या फिर डेजी भी हो सकती है लेकिन कंफॉर्म कौन निकला है वो आने वाला वक्त ही बताएगा मैं आपको बता दू कि सोर्से इस वक्त ये बता रहे है कि शिफ ठाकरे और डेजी में से कोई एक गैरंटीड बाहर हो चुका है कौन है उसका इंतिजार आपको करना होगा लेकिन आप फिलहाल के लिए इन दोनों को लेकर और इनकी जोडी को लेकर आप फैन्स क्या सूचते हैं जरूर हमें बत एगा इगा